Hi everyone, welcome back, hope आप सब ठीक होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे आज का ये वीडियो उन सब के लिए बहुत important होने वाला है जिन लोगोंने AMU का अलिगर मुसलिम इनश्टी अलिगर का entrance test दिया है और वो वेट करें result के लिए जैसा कि जामया का update मैं आपको देता रहा तो result कैसे check करना इस वीडियो में हम लोग अलिगर के बारे में जानेंगे कि आपका result कैसे check करेंगे entrance result जैसा कि आप सब को पता है कि B.U.MS का result आ चुका है वहाँ पे B.U.MS का उर्दू के लिए अलग test होता है वैसे तो NEET के marks के base पर आपका selection होता है बट उर्दू के लिए अलग सा test होता है तो वह उर्दू test का result है वह आ गया है तो हम लोगर चलके इस वीडियो में देखते हैं कि बांकी की result आप कैसे check करेंगे और बांकी जो उसके लिए मैंने वीडियो बना दिए कट आफ जैसे कि BSC का कितना कट आफ जाएगा BA का, BALLB का, B8 का उसके बाद मैंने BITEC का बता दिया है 11 का बता दिया है, Arts, Commerce, Science, Diploma, Engineering इन सारे कट आफ को मैंने बता दिया है चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट में होगा AMU Admission and Guidance करके एक प्लेलिस्ट होगा उसमें आपको मिल जाएगा बांकि इस वीडियो के end पे भी मैं दे दूँगा इस वीडियो के description मैं भी मैं दे दूँगा उसके बाद है देखते हम लोग result AMU का कैसे check करेंगे AMU के entrance exam का result उसके लिए सबसे पहले आपको Google Chrome में जाना होता है यहाँ पे यह सर्च टैब है यहाँ पे आपको सर्च करना है AMU का website आप सबको पता है AMU का website www.amucontrollerexams.com इसकी बाद आप जिब सर्च करेंगे तो आपको इस तरह का कुछ टैब के आता है इसको आपको scroll down करना है आपको नीचे आना है यहाँ पे नीचे notice and update में आपको आना है यहाँ देख रहाँ आप यहाँ पे notice and update है यहाँ सारे notice and update आता है यहाँ पे आपको देखें तो list of candidate यहाँ पे यहाँ पे यह आपका fifth pointer list of candidate who qualified in the admission to BMS would test of Urdu यहाँ पे यह इतना नीचे इसलिए के इसके बाद बहुत सारे notice आ चुके तो यहाँ पे आपको आता रहाएगा recent जो notice होगा अगर आप हर दिन check करेंगे obviously इसके बाद अगर जो कुछ आएगा तो यहाँ पे कहीं आएगा फिर उसके top इसके मैं क्लिक करता हूँ यार तो देखो list खुलके आती है हमारे पास यह हमारे पास list है इसमें हम लोग समझते है BMS की list है जो अर्दू test of Urdu जो हुआ था उसका है वहाँ पर हम लोग समझते है क्या serial number है आपके पास यह roll number है जो आपका roll number था जो internals आपने दिया है application number है जो की आपने form fill के तो उसमें एक application number मिलता है name of students है या या status है status मतलब कि internal हो आप या external हो e for external है और i for internal है उसके बाद नीट roll number आपको है नीट registration number भी है तो आप अपने result इस तरह से चेक कर सकते हैं वाँकि इस PDF का लिंक में नीचे description में और first comment में दे दूँगा और अगर आपको personal ही कुछ पूछना है मुझसे तो यहाँ पे instagram ID मेरी दिखरी होगी iam underscore shara आप वहाँ पे message कर सकते हैं वैसे तो channel के नाम से भी instagram ID है वो बहुत जल्दी मैं आपसे शेयर कर दूँगा फिलाल वो personal ID पे आप मुझे अपना personal query पूछ सकते हैं और बाकि चैनल पे अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगो इसका benefit मिल सकें और अगर जामिया के लिए preparation कर रहे हो या next year के लिए preparation कोई लोग कर रहे हो तो उसके लिए मैं जामिया अलिगड़ के लिए मैं बहुत जल्दी खुद से ही पढ़ाने वाला हूँ चैनल पी और जामिया के लिए अगर previous आपको paper चाहिए result का आप वहाँ पे आपको directly result PDF में चाहिए तो जॉइन कर लेने टेलिग्राम चैनल उसका बिलिंक description में और first comment में दे दूंगा so that is for today please stay connected keep growing thank you so much